हलो फैंस जैसे की आप देख रहे हैं हमारे पास कमेंट आ रहे हैं की गेज बताएं तो मैं आज इन सभी ऐलमीनियम सेक्षनों के आप लोगों को गेज बताने वाला हूँ तो प्लीज फैंस बने रहे हमारे साथ तो आईए फैंस वीडियो शुरू करते हैं ये मैं सभी सेक्षनों के गेज बताऊंगा आपको और नवस्ते, सलाम, सस्रियाकाल फैंस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अलमीनियम टेक्निकल सुपर चैनल में कोई साभी ऐलमीनियम का सेक्षन हो, किसी में भी आपको हर सेक्षन में ये गेज मिल जाएगी और ये गेज जो है आप कहीं भी लगा सकते हैं फैंस, जैसे कि आप देख रहे हैं बिंडो में अगर आप चाहें तो लगा सकते हैं अगर आप sliding window बनवाना चाते हैं तो फिर भी आप लगा सकते हैं और अगर आपका कोई open खुलने वाला अगर door लगवाना चाहें। तो तभी आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आपका fixed glazing है तो तभी आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो देखिए फैंस सबसे पहले मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये फैंस दस गेज से स्टार्ट हो जाता है और ये दस गेज का है हमारा ये जो है आल गेज मैं बता रहा हूँ आप जितनी अलमीनियम में आ रही है यह जो आपको section जो सबसे पहले आप दिखा रहे थे आपको यह जो section है यह 10 gauge की है इस section को आप जो है aluminium window या almira या आपका door या partition किसी में भी आप यह इस्तेमाल कर सकते हैं और फैंस मैं बता दूँ आपको यह जो section आप देख रहे हैं यह हमारी 12 gauge की आगई यह 10 gauge से हलकी होगी क्योंकि gauge हमारा जो है उल्टा हो चलता है जितनी gauge बढ़ती जाएगी उतना section आपका पतला होता जाएगा और फैंस मैं बता दूँ आपको इसमें फरक जो है 30 से 40 रुपे पर फिट पे जो है इस पर फरक आजाता है फैंस अगर आपका 10 gauge वाला 120 है तो यह 14 वाला आपका 100 होगा ऐसे 20-30 रुपे का फुट पर फुट पर फरक आजाता है यह वाला फैंस मैं बता दूँ आपको यह तीसरे नमबर का जो section है यह हमारा 14 gauge का section है और यह जादा तर 14 gauge ही हमारे लोग लगवाते है और यह जो 10 gauge और यह 12 gauge जो है जादा तर department में चलता है क्योंकि वहाँ पे बेट से बाई बेट माल लगाया जाता है इसलिए 10 gauge का और 12 gauge का वहाँ चलता है 14 gauge इसके बाद फैंस मैं दिखा दूँ आपको यह जो section आप देख रहे हैं यह 16 gauge का है और यह जो है आम लगाते हैं घरों में भी यह हम इस्तेमाल करते हैं जादा तर जो लोग है पसंद यह 16 gauge का ही करते हैं उसके बाद फैंस मैं दिखा दूँ आपको 18 gauge यह 16 gauge से हलका आ गया इसमें हमारा थोड़ा screw फिरी होने का chance रहता है और हमारा पला जल्दी से ठक ठक करने लगता अगर पले खुलने वाले हैं बंद करने वाले हैं अगर fixed glaging है तो आप यह 18 gauge भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और फैंस मैं दिखान दूँ आपको यह जो है हमारा 20 से 19 gauge का है इसमें भी आप अगर fixed glaging है छोटी अंदर है आपके बाहर नहीं है तो आप इस section का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अंदर fixed करना है खाली आपको परदा रखनी है तो उस जगे आप यह section इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें आपको काफी सस्ता पड़ जाएगा तो इस तरह से फैंस आप किसी भी section में कोई भी यूज करें तो आप यह यह gauge जो है aluminium में आते हैं यह सारे all gauge दिखा दिये मैंने यह सभी gauge जो है आपको इस size में आपको aluminium में किसी भी section में मिल जाएंगे और आप कहीं भी किसी को भी किसी वक्त भी बता के यह section आप ले सकते हैं थैंक्यू धन्दबाद फैंस